So guys, finally अपना جो Advanced Server है, उसका Registration ओपन हो चुका है, अगर आप लोगों को नहीं आता कि आप लोगों को कैसे Activation Code मिलेगा, कैसे आप लोगों को Registration करना है, तो चलो guys मैं आप लोगों को बता देता हूँ, देखो guys, Simple है, Chrome के उपर आप लोगों को आ जाना है, एंद आप लोगों यहाँ पर search करना है free fire advance server या फिर advance server free fire जो भी आप लोग सर्च करोगे first में आप लोगों को जो site यहाँ पर दिखरी है उस पर आप लोगों को click करना है फिर आप लोगों के सामने एसा interface आएगा यहाँ पर ना guys आप लोगों को दो option मिलेगे एक तो आप लोगों को facebook से login करना पड़ेगा दूसरा आप लोगों को यहाँ पर google से करना पड़ेगा तो जिसमें भी guys आप लोगों को suitable लगे उससे आप लोग लोगिन कर ले लाँ फिलाल मैं अभी google से login कर रहा हूँ तो guys आप लोगों को एक बार ना page को refresh कर लेना है अगर आप लोग रिफ्रेश कर लोगे तो guys आप लोगों को यहां पर simply से जो activation code है वो भी आप लोगों को मिल जाएगा तो guys यह जो आप लोगों को code मिलेगा ना इसको आप लोगों को संभाल कर रखना है अब मैं इसा क्यों बोल रहा हूँ कि आप लोगों को संभाल कर रखना है क्योंकि guys अभी जो अपना advance server है वो आप लोगों को open नहीं होगा advanced server guys आप लोगों का 21 July को open होगा 21 July को जभी आप लोग यहाँ पर वापस आओगे न तो download करने का आप लोगों को option मिल जाएगा तो simply से यहाँ पर आप लोगों को download कर लेना है उसके बाद में guys आप लोगों को यहाँ पर जैसे ही login करोगे न तो आप लोगों को एक code मांगेगा कि आप लोगों को यहाँ पर एक code fill करना पड़ेगा तो वहाँ पर आप लोगों को जो activation code गरे लिए वालों ने दिया है वो आप लोगों को यहाँ पर फिल करना पड़ेगा तो इतने दिन आप लोग यहाँ पर free के diamonds का मज़े उठा सकते हो and आप लोग यहाँ पर अपने दोस्त को दिखा सकते हो कि भाई देख मेरी आइडिय में कितने सारे emotes है तो इतने दिन आप लोग यहाँ पर जो advanced server है उसके मज़े उठा सकते हो अब बात रहती है कि advanced server आ जाएगा तो उसके बाद में हम लोगों को क्या-क्या यहाँ पर new देखने को मिलेगा तो गैस देखो यहाँ पर मेरे पास एक photo आई है जिसका मैंने translate करके रखा है तो यहाँ पर गैस क्या लिखा है कि advanced server registration is now open come on by 1 minute यार मैं आप लोगों को English में क्यों बता रहा हूँ यार समझा न तो आप लोगों को Hindi में है न अरे यार मैं भी पागल हो गया चलो मैं आप लोगों को समझा देता हूँ तो यहाँ पर उपर क्या लिखा है कि advanced server चालू हो चुका है उसका registration वो चालू हो चुका है तो उसमें guys सबसे पहले आता है अपना एक new character advanced server के उपर एक new character को add किया जाएगा जिसका नाम में Suzy अब guys वो character male का होने वाला है या फिर female का होने वाला है वो तो अभी मुझे पता नहीं है लेकिन हाँ नाम के उपर से तो लग रहा है कि अपना female का character हो सकता है plus guys हर वो भी अपडेट के अंदर घरिने वाले जैसे यहाँ पर कुछ character के उपर यहाँ पर adjustment करते तो इस update के अंदर यहाँ पर अपना जो अंटोनियो character, नाईरी, शीरो, एंड शानी यह जो चार character है ना उसके उपर आप लोगों को adjustment देखने को मिलेगा अब guys हर वो भी update के अंदर सारे character के उपर थोड़ा थोड़ा तो गरिने वाले changes करते ही है लेकिन यह जो चार character है ना उसके उपर आप लोगों को major changes देखने को मिलेगा मतलब बड़ा change देखने को मिलेगा तो यह अपने चार character होने वाले जिसके उपर change करेगी गने वाले इसके अला हो guys आप लोगों को यहाँ पर एक shield point mechanism देखने को मिलेगा जिसके अंदर आप लोगों को nano waste और nano charger ऐसा कुछ आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगा जिसका नाम रहेगा zombie hunt simple है guys आप लोगों को यहाँ पर zombie देखने को मिलेगी जिसको आप लोगों को kill करना पड़ेगा तो यह zombie mode साथी साथ में guys आप लोगों को यहाँ पर एक outlaw mode भी देखने को मिलेगा इसके अलवा guys यहाँ पर बात करें कुछ और updates की तो guys यहाँ पर लिक्स निकल कर आ रही है कि OB41 का जो update है न वो जैसे आएगा उसके एक या फिर दो दिन बाद अपने सारे जो pets है न उसको भी guys आप लोग गोल्ड से purchase कर सकोगे जहाँ guys सारे pets भी आप लोगों को अभी गोल्ड से मिलेगे अब सारे pets से guys मेरा मतलब यह है कि आप लोगों को जो अभी pets देखने को मिलते है वो ही सारे pets आप लोगों को मिलेगे अगर आप लोग पोरिंग पेट का वेट कर रहे हो कि वो आप लोगों को गोल्ड से मिलेगा अब्डेट की तो गैस मैं आप लोगों को बता दो आज के टूनेट अब्डेट के अंदर आप लोगों को दो इवेंट देखने को मिलेगे पहला तो गैस आप लोगों को फ्री मेजी क्यूब का एक इवेंट देखने को मिलेगा तो गैस इवेंट आप लोगों को मिलेगा ओक कल आप लोगों को सुबा के चार बजे या फिर गाइस सुबा के नो बजे भी आप लोगों को जो मिश्ची शोप इवेंट है वो अपने गेम के अंदर मिल जाएगा तो आप लोगों को मिश्ची शोप भी कल देखने को मिलेगी उसके अंदर कौन से बंडल साएगे आप वाले मिश्य शोप के अंदर जो कि आप लोगों को कल देखने को मिल जाएगी अभी चलो हम लोग वीडियो में और आगे बढ़े और बात करें अपनी नेक्स्ट हाइपर बुक की लेकिन यार उससे पहले मेरी आप लोग उससे बस एक छोड़ी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आ अप लोग पूरा वीडियो देखते हो लेकिन यार लाइक नहीं करते तो भाई बहुत तकलीप होती है तो भाई वीडियो देखो तो उसको लाइक भी करना सिखो यार कोई creator आप लोगों के लिए इसनी मेनेज करता है और आप लोग वीडियो पूरा देखते हो लेकिन चोड़ो आप लोगों को करना है तो करना वरना कोई बात नहीं है मेरा काम है आप लोगों को update देना चो चोलो मैं आप लोगों को next hyperbook दिखा देता हूँ आप लोग देख सकतो एक sub board की skin आप लोगों को यहां पर मिल जाएगी कटा नहां आप लोगों को मिलने वाला है एक आप लोगों को यहां पर एसे एटी का skin मिलने वाला है जो की guys यहां पर काफ ही legendary रहेगा दो glueil की skin आनी वाली है जी हां guys hyperbook के अंदर δो glueil की skin आएगी तो भाई ये जो दोनों glueil की skin हैं ना वो काफि यहां पर कमाल की होने वाली है, दोनों का कलर यहाँ पर चेंज होगा, इन्फेक्ट गाईज hyperbook की सारी जो item है ना, सारी items का यहाँ पर कलर चेंज होने वाला है, तो मुझे तो personally यह fire dragon hyperbook काफी कमाल की लगी, gluell के साथ गाईज आप लोगों को यहाँ पर grenade और आप लोगों को यहां पर legendary bundle भी देखने को मिलेगा जिहां guys hyperbook के अंदर आप लोगों को bundle भी देखने को मिलेगा उसका भी यहां पर जो color है वो change होने वाला है तो आप लोग इसको जरू से purchase करना अगर आप लोगे के पास अच्छा collection नहीं है तो आप लोगों को यहां पर एक आज की वीडियो के अंदर नहीं दीए लेकिन अगर वीडियो पसंद आई हो तो like कर देना okay